नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं phensedyl_dx syrup के बारे में। इस सिरप का काफ़ी ज़्यादा इतिहास रह चुका है, लेकिन हम यहाँ इतिहास का बात नहीं करने वाले हैं। हम बात करेंगे फेंसाड्रिल सिरप से चार इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, जिसमें फर्स्ट पॉइंट हमारा होता है जनरल इन्फॉर्मेशन, जिसमें हम इस सिरप के बारे में कुछ जानेंगे कि ये सिरप किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इसके प्राइस वगैरह और सब क्या है। फिर हम बात करेंगे इसके Benefits का, मतलब इसके फ़ायदे क्या हैं। और थर्ड पॉइंट में हम बात करेंगे मैकेनिज्म का, इसमें हम बात करते हैं कि हमारे बॉडी में किस तरह से काम करता है। और लास्ट पॉइंट में हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट, मतलब इसे लेने से हमारे बॉडी पे क्या हार्म इफेक्ट पड़ सकता है। वन बाय वन सारी चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जनरल इन्फॉर्मेशन का। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि जो सिरप है ये टोटल दो कंपोजिशन को मिला के बनाया गया है। ये दो कंपोजिशन क्या है सबसे पहले ये देख लेते हैं। इसमें मिलता है हमें Chlorpheniramine Maleate और फिर इसके साथ हमें मिलता है Dextromethorphan Hydrobromide. साथ में ये 100 एम एल का एक सिरप होता है जिसे एबॉट कंपनी बनाती है और इसका प्राइस अप्रॉक्स 95 रुपीज़ है, जिसे आप मेडिकल शॉप से आसानी से खरीद सकते हैं। बात करेंगे इसके फ़ायदे का। इसका फ़ायदा हम ज़्यादातर करते हैं dry cough को ठीक करने में। अब dry cough किसे कहते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं non-productive cough, जिसमें बलगम नहीं निकलता है, जिसमें mucus का प्रोडक्शन नहीं होता है। अब ये फेंसाड्रिल क्या होता है, एक तरह का सप्रेसर है, मतलब ये हमारे cough center को सप्रेस करके ये काम करता है। इसका और भी इस्तेमाल है, जैसे हम allergic symptom में कर सकते हैं। allergic symptom जैसे आँख से पानी आना, छींक आना, नाक से पानी आना, थ्रोट में इरिटेंस लगता है, गला में कुछ फंसा हुआ है, इस सब में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसकी जो महत्वपूर्ण बात है वो हमें ये बताना है कि इसका जो फंक्शन है वो विद इन अ मिनट हमारे बॉडी में स्टार्ट हो जाता है। और इसका जो लॉन्ग पीरियड है, मतलब कितने देर तक ये खांसी को कंट्रोल करता है, तो ये कुछ घंटे तक, मतलब चार से पाँच घंटे तक ये खांसी को कंट्रोल करता है। बात करेंगे अब मैकेनिज्म के बारे में। मैकेनिज्म जिसमें हमें दो कंपोनेंट देखने को मिलता है, ये दोनों कंपोनेंट किस तरह से काम करता है ये समझेंगे। जो इसमें फर्स्ट कंपोनेंट हमें देखने को मिलता है Chlorpheniramine Maleate, ये क्या करता है, एक तरह का antiallergic है जो कि एलर्जी होने वाले खांसी को कम करता है, जो खांसी एलर्जी होती है उसे कम करता है। अब ये कैसे करता है ये समझते हैं। ये histamine एक नाम का केमिकल्स होता है, इसकी chemical messenger को ब्लॉक कर देता है, जिसके वजह से जो मैसेज है वो नहीं जा पाता है और खांसी रुक जाती है। बात करेंगे इसके सेकंड कंपोजिशन का, इसमें हमें देखने को मिलता है Dextromethorphan Hydrobromide. अब ये जो कंपोजिशन है ये एक तरह का cough सप्रेसर है, जो कि हमारे ब्रेन में जो cough center होता है उसके एक्टिविटी को कम कर देता है, जिसके वजह से काफ़ी राहत मिलती है खांसी से। अब बात करेंगे लास्ट पॉइंट साइड इफेक्ट के बारे में। जो साइड इफेक्ट है उससे अपसेट ऑफ स्टमच हो सकता है, थोड़ा नींद आ सकती है और इसका नशा के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता किया जाता था पहले। इससे थोड़ा डिजीनेस हो सकता है, सर घूम सकता है। ये पूरी जानकारी थी phensedyl_dx syrup के बारे में। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि इसका जो कलर होता है वो लिक्विड जैसा होता है, इसे पीने में थोड़ा सा भी खारापन नहीं लगता है। हाँ, ये शुगर फ्री नहीं है, शुगर पेशेंट इसका इस्तेमाल नहीं करें। और भी आप कुछ जानना चाहते हैं phensedyl_dx syrup के बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दे सकते हैं या नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई मेडिसिन के साथ, एक नई हेल्थ टिप के साथ।